जय श्री राम भक्तों। भक्तों, ऐसी कृपा करोड़ों में से किसी एक सौभाग्यशाली व्यक्ति पर ही करते हैं भगवान। जानना चाहते हैं कि कैसी कृपा है और क्या प्रभु कृपा करी है भगवान ने, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। भक्तों, हम जन्म लेने के बाद इस संसार में अनेक प्रकार के सुख भोगते हैं, अनेक प्रकार के हमें धोखे भी मिलते हैं। कोई हमें प्यार करता है, लेकिन फिर हमें पता चलता है कि ये तो प्यार झूठा था। तो हमें बार-बार ऐसा ही होता है हमारे साथ, धोखे पे धोखा मिलता है, हार पे हार मिलती है, असफलता पे असफलता मिलती है। तो जब हम किसी वस्तु को बार-बार पकड़ने का प्रयत्न करते हैं तो वह हम लोगों के हाथ से निकल जाती है। तब हम किसी दूसरी वस्तु के लिए आगे हाथ बढ़ाते हैं, पर धोखा खाने के बाद भी हम लोगों को प्रकाश दिखाई नहीं देता। तब लोग ईश्वर के सम्मुख उपस्थित होना चाहते हैं, परंतु ईश्वर को प्राप्त करना इतना आसान काम नहीं है। उसके निकट जाने के लिए बहुत बड़ा रास्ता तय करना पड़ता है। इसलिए बहुत कम मनुष्य ईश्वर को प्राप्त कर पाते हैं। सैकड़ों वर्षों के मध्य में बहुत ही कम लोग ईश्वर प्रेम का लाभ प्राप्त कर पाते हैं। जिस प्रकार सूर्य के उदय होने से अंधकार पूर्ण रूप से नष्ट हो जाता है, उसी प्रकार कुछ थोड़े से भगवत भक्त पुरुषों के अभ्युदय से समस्त देश पवित्र हो जाता है। गीता में श्री कृष्ण ने कहा है अर्जुन को कि हे अर्जुन, सैकड़ों जन्मों के अंत में कोई करोड़ों में से एक व्यक्ति ही मुझे प्राप्त कर पाता है, क्योंकि रास्ते में बहुत सारी ऐसे कंकड़ पत्थर कटीली झाड़ियां हैं, माया है भगवान की, जो हमें वहाँ तक पहुँचने नहीं देती। यानी कि जो हमें प्रलोभन मिलते हैं इस संसार में, हम उनमें फंस जाते हैं। जो हमें भोग मिलते हैं उनमें हम आसक्त हो जाते हैं और हम भगवान तक पहुँच पहुँच नहीं पाते। कोई करोड़ों में से एक सौभाग्यशाली व्यक्ति ही वहाँ तक पहुँच पाता है। जिस समय हम और आप छोटे बच्चे थे, उस समय हम केवल सबसे अधिक अपने माता-पिता से ही प्रेम करते थे। उसके बाद आपके जो फ्रेंड बनते हैं साथ खेलने वाले, उसके बाद जो आप स्कूल में जाते हो तो आपके क्लासमेट होते हैं, वो आपके सबसे प्रिय बंधु हो जाते हैं। उसके बाद जब विवाह होता है तो उस समय नारी को स्वामी और पुरुष को स्त्री ही परम प्रिय लगते हैं और वही प्रेम की वस्तु उनके लिए रख हो जाती है कि इससे बढ़कर कुछ नहीं है। इसमें संदेह नहीं कि स्त्री स्वामी को प्रेम करती है, मगर जो ही बच्चा होता है त्यों ही स्त्री का आधे से अधिक प्रेम संतान के प्रति हो जाता है और पहले का भाव चला जाता है। बस सभी सांसारिक प्रेम धाराओं का यही हाल है। तो केवल और केवल सच्चा प्रेम तो हमें कौन करता है? परमात्मा। लेकिन परमात्मा तक हम पहुंचते ही नहीं हैं। भक्तों, पहले आकाश में एक तारा उदय हुआ, फिर असंख्यों तारे उदय हुए, चंद्रमा भी उदय हुआ। अंत में जब सूर्य उदय हुआ तो उसके प्रकाश से सभी छोटी छोटी जो ज्योतियां थी, जैसे चांद तारों की, वो सब मलिन हो गई। ईश्वर ही सबका प्रेम समूह सूर्य है और चंद्रमा तथा तारागण समूह हमारा सांसारिक प्यार है। जिस प्रकार जिस समय परमात्मा रूपी सूर्य उदय होता है तो मनुष्य उस प्रेम को पाकर पागल हो जाता है। इस प्रकार भगवान प्रेमोन्त को मानव कहते हैं। जो मनुष्य इस तरह से भगवत प्रेम में डूब जाता है उसको मानव कहते हैं। तब उसके निकट मनुष्य, पशु, पक्षी, सभी जीव जंतु आंतरिक आत्म रूप से ईश्वर रूप ही हो जाते हैं। क्योंकि श्री कृष्ण ने कहा है, मैं सृष्टि के कण कण में विद्यमान हूँ, मैं पूरी सृष्टि में हूँ और मुझसे पूरी सृष्टि है। लेकिन आम इंसान को किसी में भगवान नज़र नहीं आता, लेकिन जो व्यक्ति भगवान को प्राप्त कर लेता है उसको हर जीव में फिर ईश्वर ही नज़र आता है और वह मानव प्रेम सागर की तरंगों व लहरों में समा जाता है। ऐसा व्यक्ति मतलब उसको इतना प्रेम और इतना एक तरह से लहरों में वो ईश्वर में पूर्ण रूप से समा जाता है। मगर भक्तों, ये ऐसा करोड़ों में किसी एक सौभाग्यशाली के साथ ही करते हैं भगवान, और भगवान अपनी परम कृपा से ही ऐसा संयोग उपस्थित करते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपको सच्चा प्रेम मिले और आप परमात्मा को पा लें, जो हमारे जीवन का परम लक्ष्य है, तो भक्ति शुरू करें शुरुआत से, तो आगे की सीढ़ियाँ आपको अपने आप मिल जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि किसी भी लोभ में फंसकर, यानी कि किसी भी मोह में फंसकर उसमें आसक्त ना हुए और भक्ति को ना छोड़े। बाकी भक्तों, हम समझा सकते हैं, बता सकते हैं, मानना ना मानना मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।